नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम 16 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक के जितने भी नेशनल और इंटरनेशनल current अफेयर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उसे हम कवर करने वाले हैं। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने 1 नवंबर से लेकर 15 नवंबर तक के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर लिया था और इसी लेक्चर में मैंने बोला था कि नवंबर महीने वाला जो current अफेयर है वो दो पार्ट में होगा, क्योंकि वीडियो का लेंथ बहुत ज़्यादा हो जाया कर रहा था, तो इसी वजह से हमने इसे दो पार्ट में डिस्कस किया। एक पार्ट हमने 1 से 15 नवंबर तक का किया। आज का ये जो सेकंड पार्ट है नवंबर महीने वाला वो 16 से 30 नवंबर तक का है और इसके बाद दिसंबर current अफेयर के भी जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उसे भी हम बहुत जल्द ही कवर कर लेंगे। तो पिछला लेक्चर अभी तक आपने नहीं देखा है 1 से 15 नवंबर तक वाला, तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहां से आप लोग देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, इस लेक्चर का अगर आपको PDF चाहिए तो वो कहाँ से मिलेगा? टेलीग्राम चैनल से। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है या कमेंट बॉक्स में भी पिन किया हुआ रहता है, तो वहां से जाकर आप लोग टेलीग्राम चैनल से PDF के लिए जरूर जुड़ जाएगा। PDF बहुत इंपॉर्टेंट होता है ताकि आप बेहतर तरीके से रिविजन कर सकें। जो यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ वही PDF के रूप में आपको दिया जाता है। ठीक, चलिए शुरू करते हैं। तो जो आज का हमारा सबसे पहला टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक और भारतीय प्रतिभावान को जो है एक इंटरनेशनल कंपनी का सीईओ बनाया गया है। नाम है पराग अग्रवाल, मुंबई के रहने वाले हैं और इन्हें हाल ही में ट्विटर का सीईओ बनाया गया है। अब ट्विटर के इससे पहले जो सीईओ थे जैक डोर्सी थे और इनकी जगह पर जो है पराग अग्रवाल को ट्विटर का नया सीईओ अपॉइंट किया गया है। तो यहाँ डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हाल ही में किस भारतीय मूल के व्यक्ति को ट्विटर का जो है वो सीईओ बनाया गया है, यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। अगर हम पराग अग्रवाल की बात करें तो इनका जन्म मुंबई में 1984 में हुआ था और आईआईटी बॉम्बे से इन्होंने अपना बीटेक का पढ़ाई कंप्लीट किया। पराग अग्रवाल को ट्विटर का सीईओ बनाया गया है, लेकिन यहाँ पर आपको पता ये भी होना चाहिए कि भारत के यानी कि भारतीय मूल के और कौन-कौन से ऐसे लोग हैं जो वर्ल्ड के टॉप क्लास कंपनीज को ऑपरेट कर रहे हैं या फिर उसके सीईओ हैं। तो सुंदर पिचाई, आप सभी इनके बारे में जानते हैं, गूगल के सीईओ हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें सत्य नडेला, ये माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। इसके अलावा हम शांतनु नारायणा की बात करें तो ये एडोब के सीईओ हैं। इसके अलावा अजय पाल सिंह बंगा की अगर हम बात करें तो ये मास्टर कार्ड के सीईओ हैं। इसके अलावा राजीव सूरी की अगर हम बात करते हैं तो ये नोकिया के सीईओ हैं। इसके अलावा हम अगर हम संदीप मथनानी की बात करते हैं तो ये वीवर्क कंपनी के सीईओ हैं। तो इस तरह से भारत के जो टॉप सीईओज हैं, जो वर्ल्ड क्लास कंपनीज में सीईओज हैं, इनका नाम आप याद रखिएगा। कभी भी कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लेकिन हाँ, पराग अग्रवाल के बारे में आपको खासकर याद रखना होगा कि इन्हें हाल ही में ट्विटर का सीईओ अपॉइंट किया गया, किनकी जगह पे अपॉइंट किया गया ये भी आपको याद रखना होगा। और इसके अलावा पराग अग्रवाल के बारे में भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखिएगा।
ये जो टॉपिक है national multi dimensional poverty index, इससे पहले हमने global multi dimensional poverty index के बारे में पढ़ा था और इस इंडेक्स को जारी किसके द्वारा किया गया था, तो इस इंडेक्स को जारी किया गया था यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की तरफ से। और अब नीति आयोग की तरफ से एक राष्ट्रीय मल्टी डायमेंशनल यानी कि national multi dimensional poverty index जारी किया गया है। तो दोनों के बारे में आपको ध्यान में रखना होगा। अगर हम कुछ दिन पहले ही हमने डिस्कस किया था multi dimensional poverty index global के पर्सपेक्टिव में, तो भारत का रैंकिंग याद रखिएगा 109 देशों में छियासठवां था। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस कर रहे हैं नीति आयोग ने जो जारी किया है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स उसके बारे में। तो यह जो रिपोर्ट रिलीज किया है या फिर इंडेक्स रिलीज किया है नीति आयोग ने, यह राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण फोर पर आधारित है, जिसे कि 2015-16 में लागू किया गया था और इन्हीं आंकड़ों के आधार पर इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। इसके तीन समान रूप से भारतीय आयाम हैं और इस तीन आयाम में जो टोटल है वो 12 इंडिकेटर्स हैं। और ये तीन आयाम कौन-कौन सा है ये ध्यान रखिएगा। तो आपका हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया और लाइफस्टाइल कैसा है, उस प्रकार से इन तीन आयाम के आधार पर ये टोटल 12 इंडिकेटर्स को मिलाकर 12 इंडिकेटर्स में अगर आप देखोगे तो गरीबी, स्कूलिंग या फिर माल न्यूट्रिशन का समस्या कैसे है, उन्हें खाने पीने की चीज़ें कैसे किस प्रकार से मिल रहा है, स्कूल में बच्चों का एडमिशन किस प्रकार से है, इसके अलावा अगर आप देखोगे तो उनका जो रहने के लिए घर है वो किस प्रकार से है। तो ये टोटल 12 इंडिकेटर्स को इन तीन आयामों में कवर किया गया है। तो इस आधार पर नीति आयोग ने इस रैंकिंग को रिलीज किया है। ये है टोटल 12 इंडिकेटर्स और ये 12 इंडिकेटर्स के स्कोर्स हैं। अगर हम न्यूट्रिशंस की बात करें तो 37.7% इंडियन पॉपुलेशन को जो है बेहतर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता। इसके अलावा चाइल्ड मोर्टेलिटी यहाँ पर दिया हुआ है, स्कूल अटेंडेंस की बात किया गया है, कुकिंग फ्यूल की बात किया गया है, सैनिटेशन साफ सुथरा की बात किया गया है, यहाँ पर ड्रिंकिंग वाटर की बात किया गया है और सारे परसेंटेज दिया हुआ है कि कितने परसेंट भारतीयों को जो है उपलब्ध नहीं होता है। अब ये रेड जो यहाँ पर ग्राफ आपको दिख रहा है ये बहुत ही खराब सिचुएशन कह सकते हो, बेहतर हो सकता था लेकिन बहुत खराब सिचुएशन आप इसे मान सकते हो। तो इस तरह से जो 12 इंडिकेटर्स और 12 इंडिकेटर्स के ओवरऑल रैंक किस प्रकार से हैं, परसेंटेज किस प्रकार से है, वो आप देख सकते हो। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इस इंडेक्स के अनुसार कि टॉप 5 स्टेट्स भारत के कौन से हैं मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के मामले में, या, यानी कि वहां पर मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स का जो गरीबी है वो बहुत ही कम है। तो केरला में सिर्फ 0.71% पॉपुलेशन जो है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी की कैटेगरी में आता है। गोवा में यही 3.76%, सिक्किम में 3.82%, यानी कि इन राज्यों की स्थिति बेहतर है। ये टॉप 5 राज्य है और ये बॉटम 5 है। बिहार सबसे बुरी स्थिति में है, यहाँ का जो टोटल पॉपुलेशन है वो 51.91 वन परसेंट जो है वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के कैटेगरी में है। उसके बाद नीचे से जो है सेकंड नंबर पे आ जाता है झारखंड और फिर नंबर आता है यूपी का। तो ये बॉटम के फाइव स्टेट्स हैं। अगर हम यहाँ पर छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ भी टॉप टेन में आता है। इसका रैंकिंग है एक दो तीन चार पाँच छह, सातवां रैंकिंग और स्कोर है 29.91। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं। अगला जो हमारा टॉपिक है ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे एसएससी का एग्जामिनेशन हो, स्टेट गवर्नमेंट का किसी भी तरह से कोई एग्जामिनेशन हो, तो यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। जो भी मिलिट्री एक्सरसाइज होते हैं उससे रिलेटेड किसी न किसी एग्जाम में आपको दिख ही जाएगा। तो ये है भारत और फ्रांस का संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है शक्ति, और इस शक्ति 2021 का आयोजन किया गया जो कि छठवां संस्करण था। 26 नवंबर 2021 को फ्रांस में इस बार इसका आयोजन हुआ। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये याद रखिएगा कि यह जो है द्विवार्षिक है, यानी कि दो वर्षों में एक बार इसका आयोजन किया जाता है। 2019 में इसका आयोजन जो है भारत के राजस्थान में किया गया था। ठीक, द्विवार्षिक है, वर्ष में दो वर्ष में एक बार आयोजित किया जाता है। पिछला संस्करण कहाँ आयोजित हुआ था? राजस्थान में आयोजित हुआ था। पांचवा संस्करण और छठवां संस्करण यानी कि अभी हाल फिलहाल में आयोजित किया गया है कहाँ? आपका फ्रांस में। अब इसका नाम क्या है? शक्ति सैन्य अभ्यास, यानी कि एक मिलिट्री एक्सरसाइज है। अब एक और शक्ति नाम से मिलिट्री, एक और शक्ति नाम से एक्सरसाइज किया जाता है जिसका नाम है कोंकण, कोंकण शक्ति। यह जो है एक तरह से नेवल एक्सरसाइज है जो भारत और यूके द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जाता है। तो कोंकण शक्ति और शक्ति दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, इसलिए मैंने आपको यहां पर दोनों का नाम क्लियर बता दिया है। शक्ति जो है एक मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि भारत और फ्रांस के बीच आयोजित किया जाता है। इसके अलावा कोंकण शक्ति जो है भारत और यूके के बीच आयोजित किया जाता है जो कि एक नेवल एक्सरसाइज है। अब भारत और फ्रांस के बीच और कौन-कौन से मिलिट्री एक्सरसाइज किए जाते हैं, तो इसमें वरुण आ गया जो कि एक नेवल एक्सरसाइज है। इसके अलावा डेजर्ट नाइट, ये अगर आप देखोगे तो एक वायुसेना अभ्यास है जो भारत और फ्रांस के बीच आयोजित किया जाता है। और इसके अलावा एक और आ जाता है गरुड़, ये भी वायुसेना अभ्यास है जो कि भारत और फ्रांस के बीच, बीच आयोजित किया जाता है, याद रखिएगा। और इसके अलावा और कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज की अगर हम बात करें तो इंदिरा, ये किसके किसके बीच में आयोजित किया जाता है? इंदिरा, तो ये भारत और रसिया के बीच में एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। इसके अलावा और कौन इंपॉर्टेंट के बारे, एक्सरसाइज के बारे में आपको याद रखना है, मालाबार के बारे में भी याद रखिएगा। मालाबार किसके किसके बीच में आयोजित किया जाता है? एक नेवल एक्सरसाइज है, भारत, अमेरिका, जापान, और पिछले ही वर्ष इसमें ऑस्ट्रेलिया को भी शामिल किया गया था। तो चार देशों के बीच नेवल एक्सरसाइज मालाबार नामक भी आयोजित किया जाता है, याद रखिएगा।
अब यहां पर एक और एक्सरसाइज से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है त्रिपक्षीय तटरक्षक अभ्यास, जिसका नाम है दोस्ती। पहले सिर्फ भारत और मालदीव के बीच में ही इस दोस्ती एक्सरसाइज को आयोजित किया जाता था, लेकिन 2012 में इसमें श्रीलंका को भी शामिल किया गया। उसके बाद से यह त्रिपक्षीय हो गया, यानी कि तीन देशों को संयुक्त रूप से मिलकर आयोजित किया जाता है। यह भी एक द्विवार्षीय तटरक्षक अभ्यास है। वर्ष 2021 में दोस्ती त्रिपक्षीय तटरक्षक अभ्यास का जो है तीसवां वर्ष है। तीसवां वर्ष कहने का मतलब है कि ये पंद्रहवां संस्करण है, और जैसे मैंने बोला कि यह एक द्विवार्षिक है तो दो वर्षों के आधार पर तीस वर्ष इसके कंप्लीट हुए। और यह अभ्यास जो है 20 नवंबर से शुरू हुआ और 25 नवंबर को संपन्न हुआ। दोस्ती तटरक्षक अभ्यास पहली बार कब मनाया गया था? 1991 में मनाया गया था। और श्रीलंका, जैसे मैंने आपको बताया कि 2012 में इसमें पहली बार शामिल हुआ। और इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन भी याद रखिएगा, इस वर्ष 2021 में मालदीव में किया गया। क्लियर? तो दोस्ती तटरक्षक अभ्यास के बारे में भी आपको याद रखना है। एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है डिफेंस सेक्टर से रिलेटेड ही, स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी, जिसका नाम क्या है? वेला। इसे हाल ही में कमीशन किया गया है समुद्र में। अब स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी का निर्माण कौन से प्रोजेक्ट के तहत में किया जा रहा है, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो याद रखिएगा प्रोजेक्ट 75। प्रोजेक्ट 75 क्या है? तो प्रोजेक्ट 75 के तहत में भारत 25 सबमरीन का निर्माण कर रहा है। और प्रोजेक्ट 75 के स्कॉर्पियन श्रेणी के तहत में भारत कितने पनडुब्बियों का निर्माण कर रहा है? 6। तो इसी प्रोजेक्ट 75 के स्कॉर्पियन श्रेणी के तहत में वेला, जो कि इस सीरीज का चौथा पनडुब्बी है, इसे हाल ही में कमीशन किया गया है। प्रोजेक्ट 75 के बारे में और याद रखिएगा कि यह 3.7 बिलियन डॉलर का एग्रीमेंट है भारत और किसके बीच? फ्रांस के बीच। यानी कि भारत जो है फ्रांस की मदद से 25 सबमरीन का निर्माण कर रहा है, जिसका लक्ष्य रखा गया था 30 वर्ष तक के लिए। और इसी प्रोजेक्ट 75 के तहत में स्कॉर्पियन श्रेणी की 6 पनडुब्बी बनाया जा रहा है। और 6 पनडुब्बी की अगर हम बात करें तो तीन वेला से पहले तीन और कौन-कौन से कमीशन किया जा चुका है? करंज, कलवरी और खंडेरी। करंज को 2017 में कमीशन किया गया था इस श्रेणी के तहत में सबसे पहले। अब इसके अलावा चार हो गए, वेला कौन सा हो गया चौथा जिसे हाल ही में कमीशन किया गया, करंज को कमीशन कर दिया गया है, कलवरी और खंडेरी को भी कमीशन कर दिया गया है। तो अब यहां पर कितने पनडुब्बी बच गए? छह स्कॉर्पियन श्रेणी में से दो बच गए। तो उसका नाम क्या है? वागीर, जिसका अभी ट्रायल चल रहा है, रेडी हो चुका है। और एक छठवां है वासगीर, जो कि अभी निर्माणाधीन है। अब इस प्रोजेक्ट, इसके अलावा इस प्रोजेक्ट 75 के स्कॉर्पियन डिजाइन की छह पनडुब्बियों का निर्माण किया जा रहा है। तो छहों के मैंने आपको नाम बता दिया, याद रखिएगा। और इसका जो निर्माण है किसके द्वारा किया जा रहा है, कौन सी कंपनी के द्वारा किया जा रहा है, ये भी आपको याद रखने की जरूरत है। तो मुंबई स्थित मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड और फ्रांस के मेमर्स नेवल ग्रुप के सहयोग से किया जा रहा है। और वेला का पहला भी संस्करण लॉन्च हो चुका था जो कि 1973 में कमीशन किया गया था और 2010 में इसे निरस्त कर दिया गया। अब वेला को अलग से डिजाइन करके स्कॉर्पियन श्रेणी के तहत में फिर से इसे कमीशन किया गया है। क्लियर है? चलिए अगला जो टॉपिक है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। इस योजना को शुरू कब किया गया? अप्रैल 2020 में, जब पहली बार देश में कोविड 19 की वजह से लॉकडाउन लगा था तो बहुत सारे ऐसे परिवार थे, बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्हें खाने को भी बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था, खाने के लिए भी, क्योंकि कोविड 19 के दौरान जो दिहाड़ी मजदूर हुआ करते थे, जिनका डेली कमाते थे, डेली खाते थे, उन्हें बहुत मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा था। तो इसलिए भारत सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को शुरू किया था, जिसके तहत प्रत्येक महीने प्रत्येक व्यक्ति को 5 किलो अनाज प्रदान किया जा रहा था और इससे लगभग देश के 80 करोड़ लोगों को लाभ पहुंच रहा था। अब इस योजना को एक चरण के लिए शुरू किया गया था, जिसमें पहला चरण था अप्रैल 2020 से दो, जून 2020 तक के लिए, जिसमें कहा गया कि भारत सरकार 3 महीने तक मुफ्त में देश के 80 करोड़ लोगों को 5 किलो चावल इस योजना के तहत में प्रदान करेगी। अब धीरे-धीरे इसके चरण बढ़ते गए और अब हाल ही में 24 नवंबर 2021 को भारत सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के को और जो है 4 महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। अब यह जो स्कीम है मार्च 2022 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का विस्तार कब तक के लिए कर दिया गया है या इसकी अवधि कब तक के लिए बढ़ा दी गई है। तो याद रखिएगा मार्च 2022 तक के लिए इसकी अवधि बढ़ा दी गई है। प्रति व्यक्ति 5 महीने किलो अनाज मुफ्त में दिया जा रहा है और इस योजना का पहला चरण अप्रैल 2020 से जून 2020 के दौरान हुआ। इसके बाद दूसरा जो चरण है जुलाई से नवंबर 2020 के बीच शुरू हुआ। तीसरा चरण मई जून 2021 तक, और जबकि चौथा चरण अब जो है जुलाई नवंबर 2021 में परिचालन हुआ और जो अभी चल रहा है। और अब इसका पांचवा जो चरण है वो दिसंबर से कब तक, मार्च 2022 तक चलेगा। ये इसका पांचवा चरण है। ठीक, तो याद रखिएगा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के बारे में।
ठीक है, ये इसके कुछ की फीचर्स हैं, आप इसे भी ध्यान से कर सकते हो, पढ़ सकते हो। भारत सरकार पे अगर देखोगे तो ये चार महीना जो भारत सरकार ने एक्सटेंड किया है, इस पे कितने बजट का होगा या फिर भारत पर अतिरिक्त, भारत सरकार पर अतिरिक्त जो खर्च बढ़ेगा वो कितने का होगा, पाँच हज़ार तीन सौ, पाँच हज़ार तीन सौ चौवालीस करोड़ रुपए का ये जो है सब्सिडरी फूड का इसमें एक्स्ट्रा बजट जो है वो भारत सरकार पर पड़ेगा। इसके अलावा जो अगला टॉपिक है भारत गौरव योजना, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यह योजना को शुरू किया है भारतीय रेलवे ने। कब शुरू किया है, डेट याद रखिएगा 23 नवंबर 2021 को। किस उद्देश्य के तहत में इस योजना को शुरू किया गया है, तो निजी टूर ऑपरेटर रेलवे से लीज पर ट्रेन ले सकते हैं। अगर मान लीजिए कि मैं एक निजी टूर ऑपरेटर हूं और मुझे एक ट्रेन को लीज पर लेना है ताकि मैं उसे टूरिस्ट क्षेत्र में चला सकूं और उससे आमदनी प्राप्त कर सकूं, तो वो ट्रेनों को अब लीज पर भी ले सकता है और इन ट्रेनों को अपनी पसंद के किसी भी सर्किट पर चला सकता है। किसी भी सर्किट पर चला सकता है कि मतलब आपको याद होगा स्वदेश दर्शन योजना, स्वदेश दर्शन योजना के तहत में थीम आधारित टूरिज्म प्लेसेस को सर्किट बेसिस पर डेवलप किया जा रहा था, तो उन सर्किट प्लेसेस पर इन ट्रेनों को लीज पर लेकर चलाया जा सकता है। इस लीज की जो अवधि होगी वो दो वर्ष से दस वर्षों तक के लिए होगी, यानी कि आप अगर किसी ट्रेन को लीज पर ले रहे हैं तो दो वर्ष तक के लिए भी ले सकते हैं और दस वर्ष तक के लिए भी ले सकते हैं। जब आप किसी ट्रेन को लीज पर लेंगे तो सिक्योरिटी मनी के तौर पर आपको एक करोड़ रुपए भारतीय रेलवे के पास जमा कराना होगा। तो आप, हम, कोई भी अगर टूरिस्ट ऑपरेटर बनना चाहते हैं, ट्रेन लीज पर लेना चाहते हैं, तो अब भारतीय रेलवे ने इस योजना के तहत में ऐसा फैसिलिटी किया है कि आप ट्रेन को भी लीज पर ले सकते हैं अगर आप एक करोड़ रुपए सिक्योरिटी मनी देने के लिए तैयार हैं तो। और निजी ऑपरेटरों को भी ट्रेन का रूट, किराया और सेवाओं की गुणवत्ता तय करने की आज़ादी मिलेगी, यानी कि वो अपने हिसाब से जो लीज पर ट्रेन लेंगे उसकी गुणवत्ता कैसी होनी चाहिए, उसका किराया कैसा होना चाहिए, कौन से क्षेत्र में चलेगा, ये इसकी आज़ादी होगी। और उद्देश्य के लिए रेलवे ने तीन हज़ार तैंतीस I F S, I C F coach रखे हैं, यानी कि रिजर्व कोच रखा है, जिससे कि लगभग 150 ट्रेन बनाया जा सकता है इतने कोच के मदद से। ठीक, तो ये भारतीय रेलवे का इस योजना के बारे में आपको याद रहना चाहिए। अगला जो टॉपिक है sustainable development goal urban index 2021-22। इस टॉपिक को हमने पहले भी डिस्कस किया है, लेकिन फिर से एक बार, हालांकि हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड डिस्कस किया था और ये जो टॉपिक है अर्बन इंडेक्स से रिलेटेड है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का ही। तो सबसे पहले यह जो रैंकिंग है किसके द्वारा जारी किया जाता है या फिर यह रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो याद रखिएगा नीति आयोग द्वारा। भारत में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड सिर्फ भारत के लिए राष्ट्रीय अगर कोई रैंकिंग है तो इंटरनेशनल रैंकिंग की बात नहीं कर रहे हैं, इंटरनेशनल रैंकिंग तो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी करता है।
सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड। अगर भारत में राष्ट्रीय रिपोर्ट जारी हो रहा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड, अगर आपसे पूछा जाता है किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है, तो आंसर होगा नीति आयोग। हाल ही ने शहरी सूचकांकों के लिए एक अलग से इंडेक्स जारी किया और इस इंडेक्स के अनुसार सर्वाधिक अंक प्राप्त करने वाले शहरों की सूची में शिमला जो है नंबर वन पर है। याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछा जाता है पहले स्थान का तो नंबर वन पे शिमला आएगा। कोयम्बटूर, चंडीगढ़ क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पे है इस इंडेक्स के अनुसार। और यह इंडेक्स जो है, जैसे आपको पता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ने टोटल सत्रह लक्ष्य निर्धारित किए हैं। भूख की स्थिति, शिक्षा की स्थिति, स्वास्थ्य की स्थिति, इस तरह से टोटल सत्रह गोल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ने अडॉप्ट किए थे 2015 में। और उसी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को नीति आयोग ने भी भारत में अडॉप्ट किया, जिसकी देखरेख में भारत में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अडॉप्ट किया गया है। अब लैंगिक समानता जैसी चीजें भी है, इसमें सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर छप्पन शहरी क्षेत्रों का रैंक जो है नीति आयोग द्वारा तैयार किया गया है। और सूचकांक के नीचे के दस शहरी क्षेत्रों की अगर हम बात करें तो इसमें फरीदाबाद सबसे लास्ट पोजीशन पे आता है, कोलकाता और आगरा नीचे से है। ये है आपके टॉप फाइव स्टेट और ये है आपके बॉटम फाइव स्टेट, जिसमें शिमला, कोयम्बटूर और तीसरे नंबर पे आता है आपका त्रिवेंद्रपुरम। ये तीनों टॉप पे है। बॉटम की अगर हम बात करें तो पटना, वहां पर शायद दस के नीचे शहरी क्षेत्र, इसे हटा लीजिएगा। दस में अगर आप देखोगे तो पटना की स्थिति सबसे खराब है, आसाम 56 स्कोर के साथ, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड। तो पटना, गुवाहाटी, ईटानगर, मेरठ और धनबाद ये बॉटम के सिटीज हैं। क्लियर? चलिए अगला जो टॉपिक है वो है सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला पुरस्कार। तो सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला पुरस्कार जो है 21 नवंबर 2021 को वर्ल्ड फिशरीज डे कब मनाया जाता है? तो 21 नवंबर 2000 21 नवंबर को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और इसी दिन यानी कि वर्ल्ड फिशरीज डे के अवसर पर उड़ीसा के बालासोर जिले को भारत का सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला पुरस्कार से नवाजा गया है। और यह पुरस्कार किसने प्रदान किया है? तो ministry of fisheries, animal husbandry and dairying, इसके द्वारा जो है यह पुरस्कार बालासोर जिला को प्रदान किया गया है। याद रखिए, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो यही पूछा जाएगा कि हाल ही में सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला का किस जिले को प्राप्त हुआ है, तो बालासोर उड़ीसा का। ठीक, अगला जो टॉपिक है वो है विंग्स इंडिया प्रोग्राम 2022। ये नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य ज्योतिरादित्य सिंधिया ने 18 नवंबर 2021 को विंग इंडिया 2022 कार्यक्रम की रूपरेखा हेतु एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया और उसका उद्घाटन इन्होंने किया। अब ये सवाल आ जाता है कि विंग इंडिया प्रोग्राम आयोजित कब किया जाएगा, तो इसका आयोजन जो है 14 से 27 मार्च 2022 तक हैदराबाद के बिग हैदराबाद के बेगमपेट हवाई अड्डे पर आयोजित किया जाएगा। इस कार्यक्रम का थीम याद रखिएगा, यह भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, India India at 75 new horizon for aviation, new horizon for aviation industry, इसी थीम पर इसका आयोजन किया जाएगा। इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रीलिम्स के लिए, ध्यान रखिएगा। ये भी आप देख सकते हो कि ये इंडिया का लार्जेस्ट इवेंट होगा सिविल, सिविल एविएशन का। और इस इवेंट का पर्पस क्या है, तो जो भी, अ, एयरलाइंस चलाई जा रही हैं और जो भी उसके संस्थापक हैं या फिर जो भी मार्केट है, उन्हें एक मंच पर लाने हेतु इस कार्यक्रम को, इस प्रोग्राम को चलाया जा रहा है। कब से कब तक चलाया जा रहा है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है 24 नवंबर से सत्ताईस, सॉरी चौबीस मार्च से 27 मार्च 2022 तक। इसका थीम क्या है वो आप याद रखिएगा, जैसे कि मैंने आपको बताया। अगला जो टॉपिक है वो है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से रिलेटेड। हाल ही में आपने एक खबर सुना होगा, तो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे 16 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का जो लंबाई है 341 किलोमीटर लगभग के आसपास है। और यह ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे आपने सुना होगा, ताज एक्सप्रेसवे, आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे, इसके अलावा हाल ही में गंगा एक्सप्रेसवे का भी शिलान्यास हुआ। और यह उत्तर प्रदेश में लगभग 340.8 यानी कि लगभग 341 किलोमीटर लंबा, 6 लेन चौड़ा है और इसे 8 लेन तक बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा अगर बात करूं तो यह लखनऊ जिले के चांद सराय गांव को एन एच थर्टी वन पर गाजीपुर जिले के हरदिया गांव से जोड़ता है यह पूर्वांचल एक्सप्रेसवे। इस एक्सप्रेसवे को उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण द्वारा विकसित किया गया है। तो क्वेश्चन अगर यह पूछा जाता है कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को किसके द्वारा विकसित किया गया, या यह पूछा जा सकता है यमुना एक्सप्रेसवे को किसके द्वारा विकसित किया गया, या फिर गंगा एक्सप्रेसवे को किसके द्वारा विकसित किया जा रहा है, तो ये सब उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे विकास, औद्योगिक विकास प्राधिकरण द्वारा विकसित किया जा रहा है। और इस पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का अगर आपसे लागत पूछा जाता है तो बाईस हजार चार सौ चौरानवे करोड़ रुपए, जिसमें भूमि अधिग्रहण की लागत भी शामिल है। क्लियर? चलिए अगला जो टॉपिक है वो है सदी का सबसे लंबा आंशिक चंद्रग्रहण। इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपसे प्रीलिम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सदी का सबसे लंबा आंशिक चंद्रग्रहण कब लगा, तो डेट है 19 नवंबर 2021 को। कहां कहां देखा गया यह भी ध्यान रखिएगा। तो याद रखिएगा कि इस सेंचुरी का यानी कि इस सदी का सबसे लंबा आंशिक चंद्रग्रहण है और यह 580 साल में सबसे लंबा चंद्रग्रहण था और यह ग्रहण करीब 3 घंटे 28 मिनट 23 सेकंड तक चला। इसकी अवधि भी पूछी जा सकती है, तो यह भी याद रखिएगा। यह आंशिक चंद्र ग्रहण पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका और प्रशांत क्षेत्र में दिखाई दिया। भारत में कहां दिखाई दिया अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो अरुणाचल प्रदेश और असम के एक छोटे से हिस्से में इसे आंशिक रूप से देखा गया।
अब चंद्र ग्रहण क्या होता है? तो ये सूर्य है, ये पृथ्वी है और ये जो है पृथ्वी की कक्षा है और ये जो है वो चंद्रमा की कक्षा है और ये आपको जो दिख रहा है ये चंद्रमा है, क्योंकि चंद्रमा जो है पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है। अब पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा, पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा जब एक ही पूरी तरह से सिद्ध में आ जाए, यानी कि पृथ्वी की प्रछाया में चंद्रमा आ जाता है, तब सूर्य सॉरी चंद्र ग्रहण लगता है। और ऐसी स्थिति में अगर चंद्रमा उपछाया में होता है तो आंशिक चंद्र ग्रहण लगता है और प्रच्छाया में होता है तो पूर्ण चंद्र ग्रहण लगता है। लेकिन कंडीशन ये रहता है कि तीनों को एक सिद्ध में होना आवश्यक होता है। ठीक है, तो इस तरह से आप चंद्र ग्रहण के बारे में भी याद रख सकते हो। कब लगा, इसकी अवधि क्या थी, सेंचुरी का सबसे लंबा चंद्र ग्रहण था, लगभग तीन घंटे कुछ मिनट कुछ सेकंड का था। तो इन सभी बातों को आप ध्यान में रखिएगा। इस लेक्चर का PDF आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल पर जाकर PDF जरूर डाउनलोड कर लें। तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.